तो एक कार्यकर्ता बीच में बोला, खड़ा होकर बोला कि दिव्या ने उसे डटकारा, तुम कौन हो बोलने वाले, हमारे ये कार्यकर्ता बैठे हैं, वे आप क्यों क्यों बोला बीच में, क्यों खड़े हो? इसका मतलब है दिव्या मदेरणा केवल कार्यकर्ताओं को जानती हैं, पब्लिक को नहीं जानती।
लोग rlp को छोड़ छोड़ कर क्यों जा रहे हैं? जैसे उदयलाल डांगी है, उनको आज वल्लभ नगर से बीजेपी से टिकट मिला है, तो ऐसा क्यों है?
देखो
हनुमान जी को कभी कभी गुस्सा आ जाता है मन से, तो हनुमान जी को आखिर गुस्सा क्यों आता है?
देखो
हेलो मित्रों नमस्कार, मैं हूं LIKHMARAM PANCHLA और आज आपको मेरे साथ मेरे साथ हैं rlp के मजबूत जो है कार्यकर्ता, उनसे मिलाते हैं आपको और हर सीट का विश्लेषण बताते हैं कि rlp कहाँ कहाँ पर कितनी मजबूत है। तो राम राम साहब, आप रो नाम कहीं है?
राम राम। मेरा नाम घिया राम कड़वासरा है, मैं जसनाथ बाड़ी का रहने वाला हूँ और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी को सपोर्ट करता हूँ। और राष्ट्र जसनाथ बाड़ी के अंदर राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी बहुत मजबूत स्थिति में है और आने वाले विधानसभा चुनाव के अंदर ओसियां से rlp की और ASP गठबंधन से rlp की सीट निकलने वाली है। सौ प्रतिशत ये सही है कि ASP और rlp इस बार विधानसभा क्षेत्र ओसियां से सीट निकल कर रहेगी।
ओसियां में भैराराम सियोल को टिकट मिला आज, तो पहला ऐसा कहा जा रहा था कि हनुमान जी भैराराम को सपोर्ट करेंगे, तो वो बात कितनी सच है कि
वो कयास लगा रहे थे, इसमें बात कोई सच्चाई नहीं थी। भैराराम जी बीजेपी जुड़े हुए वो स्थानीय नेता थे और ना ही ऐसी कोई बात हुई है हनुमान बेनीवाल से, भैराराम सियोल से। हो सकता है उसके मन में कोई हो सकती थी, लेकिन हमें ऐसा मालूम नहीं था। लेकिन भैराराम जी सियोल साहब को टिकट मिला है, इसके बाद हम उनको शुभकामनाएं देता है और हम आने वाले चुनाव के अंदर ASP और rlp दोनों मिलकर ओसियां के अंदर सीट निकालने वाले हैं।
ओसियां में rlp कितनी मजबूत है, आपको क्या लगता है?
बहुत मजबूत हैं। ओसियां के अंदर ASP और rlp का गठबंधन होने से इतनी मजबूत हो गई है कि यहाँ पर ओसियां के अंदर rlp हंड्रेड परसेंट सीट निकलेगी और आने वाले दिनों के अंदर आप देख लेना, रैलियों के माध्यम से या कुछ टेलीविज़न के माध्यम से देख लेना rlp कितनी मजबूत होगी, वो अपने आप आपको भी पता चल जाएगा।
चंद्रशेखर आज़ाद के गठबंधन करने से कितनी मजबूती मिली है rlp को?
खूब, बहुत खूब मिले। देखो दोनों एक नेता हैं, दोनों सुप्रीमो एक साथ मिल गए तो बात ही कुछ अलग होती है। आपको भी पता है वो भीम सेना के सुप्रीमो है, ASP के सुप्रीमो है, उधर rlp के सुप्रीमो, दोनों ने मजबूत कार्य किया है। वो अपने लिए लड़ाई नहीं लड़ रहे, वो जनता के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। इसलिए ओसियां ही नहीं, राजस्थान के अंदर भी rlp का और ASP का बहुत प्रभाव पड़ेगा। अन्य दोनों राष्ट्रीय पार्टियों को इतना नुकसान होगा और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक और ASP के बगैर सरकार नहीं बनेगी अगली बार राजस्थान में।
तो विधायक दिव्या मदेरणा से काम से कितने संतुष्ट हैं
देखो ज़्यादा नहीं है, दिव्या जी ने ऐसा काम भी ऐसा कोई नहीं करे जहाँ कार्यकर्ता जाता है उसका ही काम होता है, बगैर कार्यकर्ता के कोई
कार्यकर्ताओं के अलावा दूसरों का काम नहीं कराती मदेरणा।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं। दे, आप देख लो नहीं, जाग लो नहीं, हर क्षेत्र के अंदर जाग लो नहीं, आप पाँच लाख के अंदर जाग लो, कोई विकास हुआ है? आप भी यहाँ के रहने वाले हो, पाँच लाख के अंदर अभी तक विकास शून्य है, कोई विकास नहीं हुआ है, सड़कें टूटी हुई पड़ी है, अभी तक कोई सड़क नहीं बनी। आप देख लो चामू क्षेत्र के जो चामू जाने वाले सड़क है उनमें आप जाते रहो, आपको पहला पंद्रह से बीस मिनट लगते थे, अब एक से डेढ़ घंटा लग रहा है। ऐसी सड़क हो गई है, एक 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 डेढ़ डेढ़ फुट खड्डे हो गए हैं, आने जाने वाले के लोगों की इतनी समस्या हो रही है कि हद से बाहर है।
अच्छा, तो कुछ लोग rlp को छोड़ छोड़ कर क्यों जा रहे हैं? जैसे उदयलाल डांगी है, उनको आज वल्लभ नगर से बीजेपी से टिकट मिला है, तो ऐसा क्यों है?
देखो कोई ना कोई जाता है, कोई आता है, हर व्यक्ति एक इंसान से सुखी भी नहीं होता है, कोई आएगा कोई जाएगा, ऐसे ही है पार्टी के अंदर। बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, भाजपा के अंदर बड़े बड़े लोग छोड़कर जा रहे हैं, कांग्रेस के
हनुमान जी ने कहा था कि ये जो जो मंच पे लोग बैठे हैं ये कभी भी छोड़ के जा सकते हैं, उनकी बात में कितनी सच्चाई?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सच्चाई निकली ना। हनुमान जी ने कहा वो सही कहा, हनुमान जी ने कहा मैं लड़ रहा हूँ कि मेरे सिपाहियों के लिए, जो मेरे आसपास वाली भीड़ बैठी है ना, इस पर कोई भरोसा नहीं करना चाहिए। और वास्तव में ये सही निकला। उदयलाल डांगी देखो पिछले चुनाव वल्लभ नगर में सेकंड नंबर पर रहे थे, अब की बार उदय उदयलाल जी डांगी वहाँ पर जाकर भाजपा से जीत नहीं पाएंगे। जो हनुमान को छोड़कर गए, हनुमान उसका पीछा करता है। आप कई जगह पे देख लो आप।
और शेरगढ़ में rlp कितनी मजबूत है, आपको क्या लगता
खूब अब की बार खूब देखो शेरगढ़ के अंदर चार चार प्रत्याशी टिकट मांग रहे, वो भी एस सी एस टी के लोग हैं, और इतनी मजबूती है rlp के अंदर। rlp का प्रधान भी है चामू से देख लो आप, वो भी एक नरेगा के में काम करने वाली महिला वो प्रधान बन चुकी है। और आने आने वाले नहीं इसी विधानसभा क्षेत्र में और शेरगढ़ के अंदर rlp की सीट हंड्रेड परसेंट निकलेगी।
है? और क्यों सर में ऐसा कहा जा रहा है कि हनुमान जी इस बार हनुमान जी की सीट खतरे में है, तो क्या लगता है?
बिल्कुल नहीं है, ऐसे लोग कयास लगा रहे हैं, इसमें कोई नहीं है। हनुमान की सीट वहाँ तो rlp का गढ़ है, कैसे खतरे में आ गई आप भी बता दो। हाँ, सरदारपुरा से अशोक गहलोत के सामने अगर कोई दूसरे लड़ता है तो कौन कहता है कि अशोक गहलोत की सीट खतरे में? वहाँ ऐसा नहीं है, rlp का गढ़ है, वहाँ rlp आराम से जीतेगी। हनुमान बेनीवाल पैंतीस से चालीस हजार वोटर से विजयी हो गए, कोई रोकेगा नहीं उसे।
तो भोपालगढ़ में पुखराज जी गर्ग है, क्या वो दोबारा जीत पाएंगे, लगता है आपको?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। देखो पिछली बार भी भोपालगढ़ से पुखराज जी गर्ग साहब एस सी एस टी के मात्र पच्चीस से तीस हजार वोटर थे, बाकी सब जाट थे, राजपूत थे, उन्होंने जीता कर भेजा है।
पिचहत्तर हजार जाटों के वोट है भोपालगढ़।
वो सभी जाट rlp की तरफ है।
और ओसियां क्षेत्र में दिव्या मदेरणा बहुत ही मजबूत बताई जा रही है, तो rlp के क्या क्या मुद्दे होंगे जिसकी वजह से वो ओसियां में जीत पाएगी?
देखो, rlp के मेन मुद्दे तो यही है, हर घर तक पानी।
पानी पानी नहीं है अभी तक,
अभी हर घर तक पानी बिल्कुल नहीं है। मैं मेरे गांव जसनाथ बाड़ी के अंदर मैं सही झांके तो लक्ष्मी ना-, नारायण नगर के अंदर अभी तक पानी नहीं पहुंचा है नहर का। ना तो नहर का पीने वाला पानी पहुंचा है और सिंचाई की तो आप देख लो कितनी कमियां आ रही हैं। पानी इतना नीचे चले गया कि पानी निकालने के लिए लोगों को बड़ी मकस-, मकसद करनी पड़ रही है। और पानी वो निकाल,
दिव्या जी कहते हैं कि गांव गांव पेड़ की टंकी दे दी मैंने,
देखो पीली टंकी देने से पानी नहीं आता। देख लो मेरे पास ये यहाँ पर थोड़ी दूर में ये टंकी बनी हुई है, कई सालों से देख रहे हैं आप, पानी है इसके अंदर, सूखी टंकी है, पानी कौन डाल रहा है?
सूखी टंकी है
टंकी बनने से पानी थोड़ी आएगा, पानी तो पाइपलाइन भरेगी तभी पानी आएगा। टंकी बनाने से हर जगह टंकी बनी हुई है। ये मेरे गांव के अंदर मैं इसमें मैं जन्म से देख रहा हूँ ये टंकी यहाँ पर बनी हुई है, लेकिन, लेकिन अभी तक यहाँ पर कोई पानी नहीं आया, पाइप भी नहीं लगा है, पानी कैसे आएगा? टंकी बनाने से पानी थोड़ी आता है।
कि दिव्या मदेरणा काम के आधार पर वोट मांग रही है या अपने दादा परदादाओं के नाम?
देखो दादा परदाओं परदादा के नाम पे वोट ना रहा। पहले बोलती थी कि मेरे दादाजी ने ऐसा करवा दिया, ऐसा करवा दिया, फिर बोलती है मेरे पिताजी ने ऐसा करवा दिया। अब ऐसी हिम्मत दिखाओ कि खुद, खुद ने किया किया, खुद के बलबूते पर काम मांगो। दादा व परदादा के नाम से वोट बॉन्ड नहीं मिलते हैं। दादा तो वो, वो बोलती है मेरे दादाजी ने मेरे को, अ, दा-, ऐसा काम किया था। हम भी बोलते हैं आपके दादाजी ने ऐसा काम किया तो हमारे दादाजी ने आपको वोट डाल दिया है, तुम्हारे पिताजी ने ऐसा काम किया तो हमारे पिताजी ने डाल दिया। बार बार आप ही, आप ही सत्ता में आ रहे हो, दूसरे लोग कहाँ जाएंगे भाई? परिवारवाद है लगातार, राजतंत्र ही हुआ ना इसमें।
राजतंत्र की तरह।
बावन, बावन से लेकर अभी तक एक ही घर के, एक ही परिवार के अंदर टिकट मिल रहा है। इनसे बड़ी दुख की बात क्या है? दूसरे लोग भी हैं, दूसरों को मौका मिलना चाहिए। एक ही परिवार को बार बार टिकट दे रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है।
अच्छा, तो हनुमान जी को कभी कभी गुस्सा आ जाता है मन से, तो हनुमान जी को आखिर गुस्सा क्यों आता है?
देखो हनुमान जी को ऐसे गुस्सा है, एक हर कार्यकर्ता हर रोज सेल्फी लेने में, अ, इंटरेस्ट रखते हैं। हर रोज सेल्फी लेने की ज़रूरत नहीं है। हनुमान जी को तब गुस्सा आता है तब कोई काम कर रहे हैं तो बीच में टांग अड़ा देते हैं, तब गुस्सा आता है। वो, वो एक ऐसा इंसान आदमी है, रात और दिन मेहनत कर रहा है, फिर भी, फिर भी कार्यकर्ता ऐसे खुशी से जाते हैं। गुस्सा भी आता है हनुमान बेनीवाल को, लेकिन कार्यकर्ता, कार्यकर्ताओं पर वो गुस्सा निकालते हैं, लेकिन कार्यकर्ता गुस्सा आने पर भी कार्यकर्ता उससे नाराज़ नहीं होते हैं। ये एक बहुत अच्छी बात है हमारे लिए।
अच्छा, कार्यकर्ता फिर भी नाराज नहीं होते हनुमान जी से?
बिल्कुल नाराज़ नहीं होते हैं। कार्यकर्ता सब समझते हैं कि ये बेनीवाल साहब कितने थके हुए इसलिए बोले होंगे। वो फिर दूसरे दिन जाते हैं वहाँ, बेनीवाल से बात करते हैं, क्या हुआ हमारे से कौन कैसी गलती हो गई, तो वो समझाते हैं। फिर ऐसी कोई बात नहीं है, कार्यकर्ताओं में कोई नुकसान नहीं होगा। बेनीवाल डांटते हैं अच्छी तरह से, सही जगह पे डांटते हैं।
अच्छा, राजस्थान में या देश में वो कहीं भी जहाँ कहीं भी किसी के साथ अन्याय होता है वहाँ पर हनुमान जी और चंद्रशेखर जी पहुँच जाते हैं। वो आपको क्या लगता है, वो ऐसा वो किस कारण, वो सिर्फ क्या वोटों के लिए दौड़ते हैं या उनको पब्लिक की फिक्र है?
पब्लिक की फिक्र है। देखो वोटों के लिए दौड़ते तो आप दूसरों को देख लो, अपने विधानसभा क्षेत्र से दूसरे विधानसभा क्षेत्र में नहीं जाते हैं। आप देख लो जालोर के अंदर मटकी वाला कांड, चंद्रशेखर भी आए थे, हनुमान बेनीवाल भी वहाँ गए थे, दूसरे कोई
उसके बारे में अशोक गहलोत ने भी कोई, अशोक गहलोत भी नहीं गए थे वहाँ पर।
नहीं गए थे। अशोक गहलोत कहाँ गए थे? अशोक गहलोत देखो हमारे ओसियां चेहरे रामनगर के अंदर घटना हुई थी, निर्मम चार लोगों की हत्या हो चुकी थी, फिर भी वहाँ कोई नहीं आया। दिव्या मदेरणा यहाँ पर आकर राजनीति करके चली गई। क्या हुआ? बेचारी एक छह महीने की बच्ची को चूल्हे के अंदर डालकर तेल डालकर जला दिया गया, वहां पर राजनीति हो गई तो दिव्या कहाँ गई? मर गई राजनीति, यहाँ पर कोई नहीं है, दिव्या कोई नहीं। दिव्या आपने मतलब का काम कर रही है। ओसियां के अंदर सही जगह पर न्याय के लिए हर जगह चाहे पार्टी नहीं देखनी चाहिए। वहां पर चार लोगों की हत्या हो चुकी थी, फिर भी राजनीति करे, इसकी घटिया बात क्या हो सकती है?
अच्छा, वहाँ पर दिव्या मदेरणा ने ऐसा कुछ किया क्या क्या किया ऐसा?
देखो राजनीति फुल जोश से राजनीति हुई। दिव्या मदेरणा घटना के स्थल पर आई, सभा के अंदर भी नहीं बैठी, कमरे के अंदर चली गई। कमरे के अंदर उनके मजबूत कार्यकर्ता थे, उनसे ही स्वाद किया, वहाँ लोगों के बीच नहीं है, लोगों को कुछ नहीं आश्वासन दिया, आई चुपचाप बैठी रही और चली गई। इसमें बहुत ही बड़ा नुकसान दिव्या को ही हुआ है। ऐसा नहीं है कि दिव्या को फायदा हुआ है, बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, जाटों के लिए बहुत बड़ा हानिकारक हुआ है। ऐसा कांड आए दिन होते जा रहे हैं ओसियां के अंदर। देख लो आप, कट्टर से हत्या कर दी गई श्याम पालीवाल की, वो भी कुछ न्याय नहीं मिला। लोग अपराधी ऐसे घूम रहे हैं जैसे अपराधियों का राज है।
तो दिव्या मदेरणा तो कहती है कि मैंने गुंडा राज खत्म कर दिया।
गुंडा राज कहाँ खत्म कर दिया? खुद ही बोल रही है मैं सेफ नहीं हूँ,
हाँ, वो खुद का भी बयान आया था, मैं सुरक्षित नहीं हूँ।
खुद बोल रही है, वो तो हम तो नहीं बोल रहे हैं ना, वो खुद ही बोल रही है मैं ओसियां के अंदर सेफ नहीं हूँ। मेरे कहने से मेरे कहने से पुलिस थानेदार की ट्रांसफर नहीं होती है, तो दूसरों उसके कहने से गुंडा राज खत्म कैसे हो जाएगा? गुंडा राज बड़ा है। देखो श्याम पालीवाल की हत्या एक महीने के बाद शहरी के चार लोगों की निर्मम हत्या, फिर एक एक महीने बाद ही फिर एक बिश्नोई ने पुत्र ने पिता की हत्या कर दी। इससे बड़ा अपराध कौन हो सका? आए दिन अपराध बढ़ते जा रहे हैं, घटे नहीं।
अपराध का अड्डा बन गया है ओसियां क्षेत्र,
अपराध का अड्डा वो चेहरे के आसपास, चेहरे के अंदर इतना अपराध बढ़ गया है कि पार भी नहीं है। यहाँ शाम को निकलते हुए भी शर्म आती है, ना जाने घर पहुंचेंगे या नहीं पहुंचेंगे। ऐसा माहौल बन गया, खतरनाक माहौल बन गया है कि जाने वाले और आने वाले गुंडा राज फैल गया।
गुंडा राज फैल गया है।
जहाँ देखो सड़क पे देखो कोई ना कोई मिलता ही रहता है। लोगों के अंदर इतना खौफ और इतना डर है कि ना जाने ऐसी कोई घटना ना घटे। लेकिन यहाँ पर बहुत ही बड़ा अंड बहुत ही बड़ा घटना स्थल बन गया चेहरे के अंदर। आने जाने में इतनी परेशानी हो रही है लोगों को।
क्या आम आदमी दिव्या मदेरणा से मिल सकता है या सिर्फ कार्यकर्ता ही मिल सकते हैं?
बिल्कुल कार्यकर्ता, आज आदमी आम आदमी से कोई उसके लेना देना नहीं है। मैं मेरे घर की घटना बता रहा हूँ। मेरे यहाँ पर एक मंदिर के पास आई थी, बोली थी कि मैं आपके लिए विकास करवाऊंगा। तो एक कार्यकर्ता बीच में बोला, खड़ा होकर बोला कि दिव्या ने उसे डटका रहा, तुम कौन हो बोलने वाले, हमारे ये कार्यकर्ता बैठे हैं, वे आप क्यों क्यों बोला बीच में, क्यों खड़े हो। इसका मतलब है दिव्या मदेरणा केवल कार्यकर्ताओं को जानती है, पब्लिक को नहीं जानती है। उसका कोई पब्लिक का कारण भी नहीं है।
आम आदमी की आवाज़ को दबाती है दिव्या।
बिल्कुल आम आदमी आम आदमी की आवाज़ दबाती है दिव्या। देखो हर जगह देख लो ना, आपको कार्यकर्ता जहाँ होता है कार्यकर्ता के इशारों पे काम होता है। और दिव्या मदेरणा को मैं चैलेंज देता हूँ, दिव्या मदेरणा कार्यकर्ताओं के कारण ही इस, इस बार ओसियां विधानसभा में हार, बहुत बड़ी हार झेलनी पड़ेगी कार्यकर्ताओं के कारण।
तो फिर कौन जीतेगा, भैराराम सियोल, दिव्या मदेरणा या फिर RLP ASP का गठबंधन है वो जीतेगा, कौन जीत सकता है?
ASP और rlp का गठबंधन नहीं जीतेगा इस बार ओसियां के अंदर। बहुत ही बड़ा अच्छा माहौल बन रहा है और आए दिन अच्छी अच्छी खबरें आ रही है हमारे को सुनने में, अच्छा माहौल बन गया है।
और कैंडिडेट कौन हो सकता है? rlp ASP का संयुक्त जो गठबंधन का कैंडिडेट कौन होगा, कुछ अभी तक सूचना आई क्या कुछ?
नहीं नहीं, सोचना तो नहीं आई है, लेकिन आने वाले एक दो दिन के अंदर ये भी सोचना आ जाएगी ओसियां के अंदर कौन ASP से टिकट लेके आया है। जी।
और आप इस बार कितनी मेहनत से लगे हुए हो rlp को जिताने के लिए? आप
खूब रात दिन एक कर रहे हैं मैं जिताने के लिए। संघर्ष देख रहे हैं भाई साहब हनुमान बेनीवाल का, इन्होंने कितना संघर्ष किया, कैसे कहाँ भी देख लो आपने, देख लो अभी जो घटना हुई थी, महिला को निर्वस्त्र घुमाया, वहां पर बेनीवाल तैयार थे। महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है, आए दिन अत्याचार हो रहा है, कुछ बोल भी नहीं रहा है। विपक्ष तो कोई है ही नहीं, बीजेपी का कोई भूमिका ही नहीं है विपक्ष के अंदर, वो मौन बैठी हुई थी।
किसान आंदोलन में हनुमान जी और चंद्रशेखर दोनों वहीं थे।
बिल्कुल वहीं थी। हनुमान जी ने देखो एनएच जाम कर सत्तर दिन तक सर्दी गर्मी और बरसात के टाइम वहीं बैठे रहे, डटे रहे। किसान आंदोलन का तीन कानून काले कानून है वो वापस लेकर ही मोदी को वापस लेने पड़े, तभी वो वहां से धरना खत्म किया।
और पहलवान बेटियों के साथ भी यही दोनों नेता खड़े थे।
जी, पहलवान बेटियों के अंदर जो दिल्ली के अंदर धरना था वहां पर ही हनुमान बेनीवाल और चंद्रशेखर दोनों ही पहुंचे थे। बाकी नेताओं कहाँ गए, कोई नेता नहीं आगे आया। सब डर रहे हैं मोदी से, कहीं ऐसा ना हो कि मोदी जैसे पहलवान बेटे से कोई नेता मिलने जाए उसके घर कब ईडी और सीबीआई आ जाए। ईडी और सी
हाँ, जैसे अभी हो रहा है गोविंद सिंह डोटासरा।
देखो गोविंद सिंह डोटासरा पर ईडी का छापा पड़ा है, चोर है गोविंद सिंह डोटासरा तो उसे गिरफ्तार करो, जेल के अंदर डालो, और अगर चोर नहीं है तो उसे फिर डराओ मत, क्यों डरा रहे हो बाद में? कभी ईडी
फालतू परेशान मत करो अगर दोषी नहीं है तो।
दोषी नहीं है तो उसको परेशान क्यों कर रहे हो? वो अपना काम कर रहा है भाई, उसे परेशान कर रहे हो आप, इसका क्या मतलब है? कभी ईडी भेज रहे हो, कभी सीबीआई भेज रहे हो, कभी कुछ भेज रहे हो, ये कोई अच्छा संकेत नहीं है भाजपा के लिए।
इस बार क्या कौन सी सरकार की जो आ सकती है, क्या लगता है राजस्थान में, कांग्रेस या बीजेपी, इन दोनों में से?
सर
rlp तो रहेगी रहेगी जरूर मजबूत, लेकिन इन दोनों में से कौन लगता है, क्या लगता है तीनों में से या फिर
कोई भी हो, rlp व ASP के बगैर सरकार नहीं बनेगी इस बार।
इनके गठबंधन के बिना कोई नहीं मुख्यमंत्री बन पाएगा?
कोई नहीं बन पाएगा, ये तो लिख के ले लो आप, इसके बगैर तो कोई मुख्यमंत्री नहीं बन पाएगा।
अच्छा ठीक है जी, धन्यवाद।
धन्यवाद।